अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, ब्रिज कोर्स का आज का आठवां दिन। आठवें दिन हम देखेंगे एक्शन वर्ड्स। चलिए देखते हैं एक्शन वर्ड्स किसे कहते हैं। बच्चों, एक्शन वर्ड उसे कहते हैं जिससे किसी काम का होना या करना ज़ाहिर होता है। देखिए यहाँ पर तस्वीरें दी गई है, हम देखेंगे action words. Strings of action. Look at the picture and name the action. तस्वीर देखो और अमल का नाम बताओ। देखिए बच्चों, तस्वीर से जाहिर हो रहा है कि बच्चे क्या कर रहे हैं। वो क्या कर रहे हैं मैं इंग्लिश में पढ़ता हूँ, आप समझिए कि वो क्या कर रहे हैं। Reading, writing, eating, washing hands, drinking tea, sleeping, running, jumping, walking, singing, dancing, sweeping the floor, closing the door, climbing a tree, crying, smiling, waving, riding a horse, laughing, driving a car. बच्चों, आपने एक्शन वर्ड्स देख लिए हैं और तस्वीर के ज़रिए समझ भी गए होंगे कि वो एक्शन कौन-कौन सी थी। देखिए बच्चों, यहाँ पर कुछ जुमले दिए गए हैं। इसी तरह के जुमले आप भी बना सकते हैं प्रैक्टिस से। मैं पढ़ता हूँ और आपको समझाता भी हूँ कि उसकी मीनिंग्स क्या होते हैं। A dog is eating bhakri. एक कुत्ता रोटी खा रहा है। A dog is eating bhakri. एक कुत्ता रोटी खा रहा है। A cat is drinking milk. एक बिल्ली दूध पी रही है। Baba is washing a cow. बाबा एक गाय को धो रहे हैं। I is cooking khichdi. अम्मी खिचड़ी पका रही है। इन जुमलों की प्रैक्टिस कीजिए और जिससे और जुमले बनाने की कोशिश कीजिए। आगे देखिए, अंडरलाइन द एक्शन वर्ड. बच्चों, यहाँ पर जो एक्शन वर्ड है जिससे एक्शन समझ में आ रही है उसको आपको अंडरलाइन करना है। मैं सेंटेंस पढ़ता हूँ। Neha is closing the door. Neha दरवाज़ा बंद कर रही है। Ram is laughing. Ram हंस रहा है। Rahim is climbing a tree. Rahim पेड़ पर चढ़ रहा है। Baby is sleeping on the bed. बच्चा पलंग पर सो रहा है। Geeta is dancing on the stage. Geeta stage पर डांस कर रही है, नाच रही है।
ठीक है, आगे देखिए, डू द एक्शन. अब आपको करके बताना है बच्चों, मैं जो पढ़ूंगा आपको वैसा करके बताना है। एक्शन। क्राइंग, क्राइंग का मतलब रोना होता है, आप रोकर बताइए। राइटिंग, राइटिंग का मतलब लिखना होता है, लिखकर बताइए। वेविंग हैंड्स, वेविंग हैंड्स का मतलब हाथ हिलाना होता है, हाथ हिलाइए। Sweeping the floor, sweeping the floor यानी झाड़ू लगाना, आप झाड़ू लगाकर बताइए। Watering the plants, watering the plants पौधों को पानी देना, पौधों को पानी दीजिए। ठीक है, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।